सब्सक्राइब कीजिए India news channel को और बेल आइकन को दबाइए latest news सबसे पहले पाने के लिए।
इंडियन प्रीमियर लीग के 11वें सीजन में कल बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और किंग्स 11 पंजाब के बीच मुकाबला खेला गया, जिसमें कप्तान विराट कोहली ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, जो उनके लिए बहुत अच्छा साबित हुआ और किंग्स 11 पंजाब को बड़ा स्कोर नहीं बनाने दिया। इस मैच में विराट की वाइफ अनुष्का शर्मा भी उन्हें सपोर्ट करने आई हुई थी। इस दौरान एक ओवर स्पिन गेंदबाज वॉशिंगटन सुंदर का आया, जिसमें उन्होंने बल्लेबाज मार्कस स्टोइनिस के खिलाफ लेग बिफोर विकेट के लिए अपील की, लेकिन अंपायर ने not out दे दिया। इस कारण कप्तान विराट कोहली ने रिव्यू की मांग की और रिव्यू में यही साबित हुआ और not out दे दिया गया। इसके बाद जब एम्पायर ने रिव्यू में भी आउट दिया तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के कप्तान विराट कोहली एम्पायर के पास पहुंच गए और कुछ बात करने लग गए और खासे गुस्से में दिख रहे थे। इस तरह इस मैच में किंग्स 11 पंजाब ने कुल 155 रन ही बनाए। अगर आप ipl के फैन हैं और ipl 2018 की टीम्स और उनसे जुड़ी हर ताज़ा और मजेदार खबर सबसे पहले पाना चाहते हैं तो जुड़े रहें हमारे साथ, क्योंकि आपको ipl 2018 से जुड़ी हर ताज़ा और मजेदार खबर सबसे पहले यहीं मिलेगी। अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें comment करके जरूर सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग news के लिए।